हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का दस्तक एकेडमी के चैनल पर। गाइस इस वीडियो में पढ़ेंगे हम सभी मुगल बादशाह बाबर से रिलेटेड यहाँ पर थर्टी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पढ़ने वाले, क्योंकि पेपर में इसे क्वेश्चन पूछा जाता है, अक्सर ये क्वेश्चन इस चैप्टर से आ जाता है। तो इस वीडियो को याद कर लीजिए, सारे क्वेश्चनों को याद करते हुए चलेंगे, ठीक है। थर्टी क्वेश्चन देखेंगे, इसके बाद कभी भी पेपर में बाबर से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन बनेगा तो आप सभी से छूटे मत, ठीक है ना। तो सभी क्वेश्चन याद कर लीजिए, रट लीजिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। इसकी फ्री PDF फाइल आप सभी को चाहिए तो लिंक इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है टेलीग्राम का, टेलीग्राम पर ज्वाइन हो जाइए आप सभी लोग, फ्री में उसकी PDF फाइल मिल जाएगी, ओके, विद आंसर के साथ मिलेगी। तो चलिए आप आज पढ़ते हैं हम सभी लोग मुगल काल बाबर से रिलेटेड थर्टी क्वेश्चन। चैनल पर पहली बार आए चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, क्वालिटी देखने के बाद सब्सक्राइब कर सकते हैं, ठीक है, और साथ में बेल आइकन प्रेस करें, ऑल वाले पर क्लिक कर लें। चलिए स्टार्ट करते हैं। देख लो फिर यहाँ पर क्या क्वेश्चन बना, निम्न में से किसने मुगल वंश की नींव रखी थी? पूछा जा रहा है क्वेश्चन, किसने मुगल वंश की नींव रखी थी? फर्स्ट क्वेश्चन काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, मुगल वंश की नींव किसने रखी थी? ऑप्शन दिए हुए Akbar, शाहजहां, हुमायूं, बाबर, ठीक है ना। इसका राइट आंसर जा रहा है ऑप्शन नंबर डी के साथ, बाबर ने रखी थी मुगल वंश की नींव। याद रखें, हमेशा ही क्वेश्चन पूछा जाता है कि मुगल वंश की नींव किसने रखी थी। क्लियर हुआ? चलो फिर नेक्स्ट क्वेश्चन देख लो, यहाँ पर क्या बनना है। देखो यहाँ पर पूछा जा रहा है मुगल वंश की स्थापना किस वर्ष की गई थी। पूछा जा रहा है क्वेश्चन, मुगल वंश की स्थापना किस वर्ष की गई थी? ऑप्शन दिए हुए पंद्रह सौ तीस, पंद्रह सौ चालीस, पंद्रह सौ पच्चीस, पंद्रह सौ छब्बीस। करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, मुगल वंश की स्थापना पंद्रह सौ छब्बीस में की गई थी। किसने की थी? बाबर ने की थी, ये भी आप सभी याद रखें। क्लियर हुआ? चलो फिर नेक्स्ट क्वेश्चन देख लो, यहाँ पर क्या बनना है। थर्ड क्वेश्चन देखो, इंपॉर्टेंट है भी रहने वाला क्वेश्चन है, मुगल काल का अंतिम शासक का नाम क्या था गाइस? बताओ फटाफट। मुगल काल का जो गाइस अंतिम शासक था उसका नाम पूछा जा रहा है, पर क्या था? क्या हुमायूं था, बाबर शाह, या फिर बहादुर शाह जफर था, या फिर औरंगजेब था? फिलहाल थर्ड क्वेश्चन का करेक्ट आंसर मैं बता दे रहा हूँ, यहाँ पर राइट आंसर है option number C, Bahadur Shah Zafar था। याद रखें, सभी को पता होना चाहिए बहादुर शाह जफर अंतिम शासक था, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए यहाँ पर क्या बनना है। देखिए देखो यहाँ पर क्या क्वेश्चन बनना है, पानीपत के कौन से युद्ध के पश्चात बाबर ने मुगल वंश की स्थापना की थी? कौन से युद्ध के बाद में गाइस बाबर ने मुगल वंश की स्थापना की? तो प्रथम युद्ध, प्रथम युद्ध कब हुआ था गाइस? पंद्रह सौ छब्बीस में हुआ था, याद रखिए, ठीक है। बाबर और इब्राहिम लोदी के मध्य हुआ था, ठीक है ना। चलो फिर नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, यहाँ पर क्या बनना है। मुगल वंश की नींव रखने से पहले बाबर ने में से कहाँ का शासक था, पूछा जा रहा है क्वेश्चन, ठीक है ना। मुगल वंश की नींव रखने से पहले पहले गाइस जो बाबर था ये कहाँ का शासक था? तो ऑप्शंस पढ़िए आप लोग, पाकिस्तान, फरगना, अफगानिस्तान, इराक। इसका राइट आंसर जा रहा फाइव क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर बी के साथ, फरगना का शासक था, याद रखें आप लोग, ठीक है ना। कहाँ का था? फरगना का। क्या क्वेश्चन बनना है, फरगना निम्न में से किसका प्रांत है? फरगना निम्न में से किसका प्रांत है, बताओ फटाफट, किस देश का प्रांत है?
उज्बेकिस्तान का, याद रखें ऑप्शन नंबर फिलहाल सी करेक्ट है, उज्बेकिस्तान, ठीक है ना, सी राइट है, याद रखें आप लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए यहाँ पर क्या बनना है क्वेश्चन। देखिए निम्न में से किस देश में बाबर का जन्म हुआ था, पूछा जा रहा है क्वेश्चन, किस देश में बाबर का जन्म हुआ था गाइस, बाबर का जन्म किस देश में हुआ था? फिलहाल सेवन क्वेश्चन का करेक्ट है, उज्बेकिस्तान में ही हुआ था, याद रखिए, ठीक है ना, उज्बेकिस्तान में बाबर का जन्म हुआ था, ठीक है ना। और ये जो गाइस उज्बेकिस्तान है इसी में पड़ता है ये फरगना, फरगना का ही शासक था, ठीक है ना। चलो क्वेश्चन यहाँ पर पूछा जा रहा है बाबर का पूरा नाम क्या था, पूछा जा रहा है, ठीक है ना। पेपर में अक्सर पूछ लिया जाता है बाबर का पूरा नाम क्या था। एट क्वेश्चन का करेक्ट है इसका ऑप्शन नंबर सी जहीरुद्दीन मोहम्मद बाबर, ठीक है ना, जहीरुद्दीन मोहम्मद बाबर था, याद रखें, सी राइट है फिलहाल। अगला क्वेश्चन देख लीजिए फिर यहाँ पर क्या बनना है। देखो यहाँ पर क्या क्वेश्चन बनना है, बाबर का मकरा मकबरा निम्न से कहाँ स्थित है, बाबर का मकबरा कहाँ स्थित है पूछा जा रहा है। ओके, तो दिल्ली, लाहौर, काबुल या फिर आपका आगरा। तो फिलहाल राइट आंसर सभी लोग लगाएगा यहाँ पर काबुल, ठीक है ना, काबुल नहीं यहाँ पर है, काबुल मिसप्रिंट है। ओके, काबुल में है ये बाबर का मकबरा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके एग्जाम के लिए बनना याद रखें आप लोग। देखिए फिलहाल क्या क्वेश्चन बना है, बाबर की आत्मकथा कौन सी है। टेंथ क्वेश्चन पूछा जा रहा है बाबर की आत्मकथा इनमें से कौन सी, हुमायूं नामा, बाबरनामा, अकबरनामा, इनमें से कोई नहीं। तो फिलहाल टेंथ क्वेश्चन का करेक्ट आंसर मैं बता दे रहा हूँ, यहाँ पर राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, बाबर की आत्मकथा है बाबरनामा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके एग्जाम के लिए बनना है, याद रखें आप लोग। ओके, बाबर की आत्मकथा कौन सी गाइस, बाबरनामा है। पूछ लिया जाएगा क्वेश्चन, बाबर ने किस भाषा में अपनी आत्मकथा लिखी थी, बताओ फटाफट, बाबर ने किस भाषा में अपनी आत्मकथा लिखी थी, फारसी, तुर्की, उर्दू, संस्कृत। पूछ लिया जाता है। टेंथ अलेवेंथ क्वेश्चन का करेक्ट है इसका ऑप्शन नंबर बी, ठीक है ना, तुर्की में लिखी थी, याद रखें आप लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, देखिए क्या क्वेश्चन बना है, बाबर ने भारत पर कितनी बार आक्रमण किया था, पूछा जा रहा है बाबर ने भारत पर कितनी बार आक्रमण किया था। भैया कुल पाँच बार किया था, ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है, पाँच बार भारत ने भारत पर आक्रमण किया था बाबर ने। चलो फिर क्लियर हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लो फिर यहाँ पर क्या बनना है। देखिए बाबर ने प्रथम आक्रमण किस वर्ष भारत पर किया था, सबसे पहला आक्रमण भारत पर किस वर्ष किया था। तो गाइस ऑप्शंस पढ़ सकते हो, पंद्रह सौ उन्नीस में किया था, याद रखें आप लोग, ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है। ओके, लास्ट में बताने ये क्वेश्चन कैसे थे और क्वेश्चन क्वेश्चन क्या पर क्वालिटी कैसी। ओके, तो वीडियो जरा सा भी अच्छा लगा हो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो, नीचे रेड कलर का सब्सक्राइब बटन दिया हुआ है, साथ ही में बेल आइकन भी प्रेस कर सकते हो। और जरा सा भी अच्छा लगे तो प्लीज़ पाँच लोगों के पास शेयर जरूर करें आप लोग, ठीक ना। स्टडी ग्रुप में पाँच लोगों के पास शेयर जरूर कर दें आप लोग।
देखिए क्या क्वेश्चन बना है, बाबर तथा इब्राहिम लोदी के बीच पानीपत का कौन सा युद्ध लड़ा गया था? बताओ फटाफट फटाफट बताओ सभी लोग, बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच पानीपत का प्रथम युद्ध मतलब कि कौन सा युद्ध लड़ा गया था? प्रथम, द्वितीय, तृतीय, चतुर्थ। तो फोर्टीन क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी प्रथम था। ठीक है, पहले ही बताया था, बताया था मैंने, पंद्रह सौ छब्बीस में बाबर और इब्राहिम लोदी के मध्य युद्ध लड़ा गया था। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, क्वेश्चन पूछ लिया जाएगा यहाँ पर बाबर तथा राणा सांगा के बीच निम्न से कौन सा युद्ध लड़ा गया था? पूछ लिया जाएगा क्वेश्चन, बाबर और राणा सांगा के मध्य कौन सा युद्ध लड़ा गया था? तो क्या क्लिक करोगे? ऑप्शंस पढ़ सकते हो आप लोग, पानीपत का प्रथम युद्ध, द्वितीय युद्ध, या फिर खानवा का युद्ध, या फिर करनाल का युद्ध। तो यहाँ पर राइट आंसर जा रहा है ऑप्शन नंबर सी के साथ, खानवा का युद्ध गाइस लड़ा गया था बाबर और राणा सांगा के मध्य। ठीक ना, खानवा का युद्ध किस वर्ष हुआ था? कमेंट करके बताओ आप लोग, खानवा का युद्ध किस वर्ष हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लो, चंदेरी का युद्ध किस वर्ष लड़ा गया था? चंदेरी का युद्ध किस वर्ष लड़ा गया था गाइस? सिक्सटीन क्वेश्चन का करेक्ट है इसका ऑप्शन नंबर ए, पंद्रह सौ अट्ठाईस में लड़ा गया था, याद रखें आप लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लो यहाँ पर क्या बनना क्वेश्चन, बाबर और राजपूतों के बीच कौन सा युद्ध लड़ा गया था या फिर कौन सा युद्ध हुआ था बाबर और राजपूतों के बीच? सेवनटीन क्वेश्चन करेक्ट है इसका ऑप्शन नंबर ए, ठीक ना, चंदेरी का युद्ध हुआ था भैया बाबर और राजपूतों के मध्य। किस वर्ष हुआ था चंदेरी का युद्ध? अभी बताया था मैंने पंद्रह सौ अट्ठाईस में, ठीक है ना, याद रखें आप लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए यहाँ पर एटीन क्वेश्चन क्या बनना है। देखिए घाघरा का युद्ध किस वर्ष लड़ा गया था? घाघरा का युद्ध किस वर्ष लड़ा गया? ऑप्शंस पढ़े पंद्रह सौ पच्चीस, पंद्रह सौ उनतीस, पंद्रह सौ तीस, पंद्रह सौ पैंतीस। चलो एटीन क्वेश्चन क्या पर बी करेक्ट है, पंद्रह सौ उनतीस में लड़ा गया था घाघरा का युद्ध, याद रखें। ऑप्शन नंबर फिलहाल इसका बी राइट आंसर जा रहा है। ठीक है, देखो क्या क्वेश्चन बना है, बाबर और अफगानों अफगानों के मध्य किस वर्ष कौन सा युद्ध लड़ा गया था? बाबर और अफगानों के मध्य पूछा जा रहा है। घाघरा का युद्ध, पानीपत का युद्ध, खानवा का युद्ध, पानीपत का तृतीय युद्ध। तो गाइस घाघरा का युद्ध लड़ा गया था बाबर और अफगानों के बीच, ठीक है ना। कौन सा युद्ध? घाघरा का युद्ध। पूछ लिया जाता है कभी कभी क्वेश्चन कि ये किसके किसके मध्य लड़ा गया था, तो क्या क्लिक करोगे यहाँ पर बाबर और अफगानों के मध्य क्लिक करोगे। और इसमें किस वर्ष लड़ा गया था किसी को पता है? घाघरा का युद्ध, घाघरा का युद्ध किस वर्ष लड़ा गया था? अभी मैंने बताया था पंद्रह सौ उनतीस में लड़ा गया था। कब? पंद्रह सौ उनतीस में घाघरा का युद्ध लड़ा गया था बाबर और अफगानों के मध्य। चलो फिर नाइनटीन क्वेश्चन कंप्लीट हुआ, हम सभी चलते हैं ट्वेंटी क्वेश्चन पर। देखो यहाँ पर क्या क्वेश्चन बनना है, निम्न से कौन सा युद्ध जल व फल दोनों पर लड़ा गया था? कौन सा ऐसा युद्ध जो जल व फल दोनों के दोनों पर लड़ा गया था? पानीपत का प्रथम, खानवा का युद्ध, घाघरा का युद्ध, इनमें से कोई नहीं। ट्वेंटी क्वेश्चन का करेक्ट है इसका घाघरा का युद्ध, ठीक है ना। घाघरा का युद्ध लड़ा गया था जल और फल दोनों पर।
चलो फिर नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़ लेते हैं, क्या क्वेश्चन बन रहा है। देखो यहाँ पर क्या क्वेश्चन बनना है, निम्न में से बाबर के तोपची कौन थे? तोपची का मतलब किसी को बताओ, कमेंट करके बताएगा तोपची का मतलब क्या होता है। जो आपसे लोग पढ़ाई करते हो तो बताओ यहाँ पर तोपची का मतलब क्या होता है, किसी भी तरीके से बताओ, चाहे गूगल करो चाहे जो कुछ भी करो, ठीक है ना। तो भैया उस्ताद अली, मुस्तफ़ा बाबर, दोनों कोई नहीं, भैया दोनों थे, सी करेक्ट है, याद रखिए। तोपची, बाबर के तोपची कौन थे? दोनों थे, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लो यहाँ पर क्या बनना है, ट्वेंटी टू क्वेश्चन देख लीजिए फिलहाल यहाँ पर। निम्न में से बाबर ने निम्न में से किस युद्ध में पुलवामा युद्ध नीति एवं तोपखाने का इस्तेमाल किया था? बताओ फटाफट, कौन से युद्ध में बाबर ने तोपखाने का यूज किया? तोप का युद्ध, प्रथम युद्ध में, वो भी पानीपत के प्रथम युद्ध में बाबर ने तोप का यूज किया था, ठीक है ना। बाबर और इब्राहिम लोदी के मध्य जो हुआ था उसमें बाबर ने तोप का इस्तेमाल किया था। ट्वेंटी थ्री क्वेश्चन देख लो यहाँ पर क्या बनना है, बाबर ने निम्न में से किस युद्ध के बाद उदारता की उपाधि धारण की थी? बाबर ने कौन से युद्ध के बाद उतार उदारता की यहाँ पर उपाधि धारण की थी? तो खानवा के युद्ध के बाद, ठीक ना, ये करेक्ट है, याद रखें आप लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए फिर यहाँ पर क्या क्वेश्चन बनना है। देखिए उदारता के कारण बाबर किस नाम से जाना जाता था? उदारता के कारण बाबर किस नाम से जाना जाता था? ट्वेंटी फोर क्वेश्चन, कलंदर के नाम से, ठीक है ना, याद रखें, पूछ लिया जाता है कभी कोई क्वेश्चन में कलंदर के नाम से किससे जानते हैं? तो भैया बाबर को ही जानते हैं, कन्फ्यूजन में मत रहे आप लोग, ठीक है ना। पेपर में अक्सर पूछा जाता है, तो कोई सा भी एग्जाम हो, railway, NTPC, group D, SSC, SSC GD, UP-SI, सभी के लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये रहने वाले हैं, ठीक है। तो बार बार बोल रहा हूँ, आप सभी लोग चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो। देखो ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन क्या है, बाबर ने प्रत्येक काबुल निवासी को कितने चांदी के सिक्के उपहार स्वरूप में प्रदान किए थे, जिसके कारण जिसके कारण इसे कलंदर की उपाधि दी गई थी? तो ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन का करेक्ट है यहाँ पर ऑप्शन नंबर डी, एक एक, ठीक है ना। प्रत्येक निवासी को एक एक चांदी का सिक्का बाबर ने दिया था, इसलिए इसको कलंदर की उपाधि दी गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लिया यहाँ पर ट्वेंटी सिक्स क्वेश्चन क्या बनना है, बाबर ने काबुल पर किस वर्ष कब्जा किया था? बाबर ने काबुल पर किस वर्ष कब्जा किया था, पूछा जा रहा है क्वेश्चन। क्या क्लिक करोगे? क्वेश्चन आ जाए आपके पेपर में, क्या क्लिक करोगे? पंद्रह सौ चार में, ठीक ना। स्पेशली SSC GD वालों के लिए क्लियर करें आप लोग, ठीक ना, पंद्रह सौ चार में, क्योंकि पिछले बार क्वेश्चन आया हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लिया पर क्या बनना है क्वेश्चन। देखो ट्वेंटी सेवन क्वेश्चन क्या है, बाबर ने कंधार को किस वर्ष जीता था? बाबर ने कंधार को किस वर्ष जीता था, पूछा जा रहा है। ट्वेंटी सेवन क्वेश्चन का यहाँ पर क्या करेक्ट है, पंद्रह सौ सात में, क्लिक करें पंद्रह सौ सात आप लोग, ओके। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देख लो, कोई सब एग्जाम हो सभी भैया पूछे जाते हैं क्वेश्चन, चाहे आपका ग्रुप डी हो, NTPC हो, ठीक है।
देखिए बाबरनामा का फारसी में अनुवाद में से किसने किसके द्वारा किया गया था? बाबरनामा का फारसी में अनुवाद किसके द्वारा किया गया था? तो राइट आंसर हो जाएगा अब्दुल रहीम खान खाना, ठीक है ना। ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है, याद रखें आप लोग। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देख लो। बाबर का उत्तराधिकारी पूछा जा रहा है यहाँ पर कौन सा था? बाबर का उत्तराधिकारी का नाम क्या था या फिर कौन था? बाबर का उत्तराधिकारी कौन था? करेक्ट आंसर है हुमायूं था, याद रखें आप लोग, ठीक है ना, याद रखें ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है, हुमायूं। आज का लास्ट क्वेश्चन देख लीजिए, फिर यहाँ पर क्या क्वेश्चन बनना है। देखिए बाबर की मृत्यु किस वर्ष हुई थी? बाबर की मृत्यु 1530 में हुई थी, याद रखें आप लोग, ठीक है ना। 1526 में इसने बाबर मतलब कि उसकी स्थापना की, किसकी स्थापना की थी? 1526 में इसने किसकी स्थापना की थी गाइस? 1526 में मुगल वंश की स्थापना की थी, ठीक ना। कौन से युद्ध में की थी? प्रथम युद्ध में की थी। 1526 में पानीपत का प्रथम युद्ध हुआ था, उसमें विजय हुआ है, ठीक ना। तभी इसने पानी मतलब कि पानीपत के प्रथम युद्ध में विजय हुआ 1526 में, तभी इसने मुगल वंश की नींव रखी या फिर स्थापना की। और यहाँ पर क्या क्वेश्चन बनना है, बाबर की मृत्यु 1530 में हो गई, ठीक ना, यहाँ समाप्त हो गया बाबर का कार्यकाल। मिलते हैं किसी नेक्स्ट vdo में, thank you, जय हिंद।